अगर आप लोग भारत की राजनीति को देखते रहते हैं तो आप लोगों ने एक नाम जरूर सुना होगा, रामविलास पासवान के बारे में। और आप कह सकते हैं कि इन्हें राजनीति का मौसम वैज्ञानिक कहा जाता है। आप समझिए कि जब तक इन्होंने राजनीति की, अब तो इनकी डेथ हो चुकी है, तब किसी ना किसी सरकार में ये मंत्री जरूर रहे हैं। आप समझ रहे हैं कि चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, बीजेपी को की हो, एनडीए यानी कि, या फिर यूपीए की हो, हर सरकार में आप समझ सकते हैं कि मंत्री रहे हैं, यानी कि इस पार्टी में शामिल होते रहे, उस पार्टी में शामिल होते रहे। और अभी हम लोग बात कर, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा है कि अभी बिहार में इनकी पार्टी में काफ़ी खींचतान चल रहा है। इनके जो भाई हैं वो अपने अपनी तरफ अपने कब्जे में पार्टी लेने की बात कर रहे हैं, इनके जो बेटे हैं वो अपनी पार्टी में बात अपने कब्जे की बात कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं। वैसे एक सामान्य जानकारी के लिए आपको बता दूं कि हमारे देश की जब भी राजनीति की बात आई है तो पिता के बाद आप कह सकते हैं कि राजनीतिक जो भी गतिविधियां रहती हैं बेटे के ही हाथ में जाती हैं। इसका उदाहरण आप देख सकते हैं, आरएलडी में देख लीजिए आप लोग, चौधरी अजीत सिंह को मिली थी चरण सिंह के बाद, या फिर आप लोग सपा को देख लीजिए, अखिलेश यादव को मिली थी। समझ रहे हैं, कांग्रेस का वही हाल चल रहा है। एक और आप लोग शिवसेना के बारे में जानते हैं कि उद्धव ठाकरे को मिली कमान। तो आप समझ सकते हैं, देखिए आने वाला क्या होता है ये वक्त बताएगा। और एक और आपको बता दूं कि एक संवेदनाएं जुड़ी रहती हैं लोगों की कि ऐसा है ऐसा नहीं है, ठीक है। फिलहाल हम लोग रामविलास पासवान के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, ठीक है, कि इनकी किस तरह से रहे हैं, क्या इनका राजनीतिक सफर रहा है, कौन-कौन से चुनाव इन्होंने लड़े हैं, कौन-कौन से चुनाव हारे हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। एक आप लोगों को जानकारी दे दूं कि ये बिहार में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। और आपको एक और मुझे आज तक बात समझ में नहीं आई कि जिस राज्यों से जितने अच्छे नेता निकले हैं वो राज्य उतना ही पिछड़े ही क्यों रह गए। उत्तर प्रदेश की बात कर लीजिए आप लोग, आप लोगों को लोकसभा में 80 सीटें देखने को मिलेगी। बिहार में देख लीजिए आप लोग, बिहार में आप लोगों को लोकसभा की 40 सीटें देखने को मिलेगी। ऐसा माना जाता है कि अगर आप लोग केंद्र में सत्ता में जाना है तो सत्ता में जाने का रास्ता उत्तर प्रदेश बिहार से ही निकलता है। अगर बिहार उत्तर प्रदेश जिसने भी जीत लिया, अपने कब्जे में ले लिया, वो आधी सत्ता में आधी सफलता उसे मिल जाती है प्रधानमंत्री बनने की। लेकिन फिर भी आप देखते हैं कि बिहार की स्थिति क्या बनी हुई है।
कोई भी आप रैंकिंग आती है उसमें आप देखते हैं कि बिहार सबसे नीचे देखने को मिलेगा। आप देखेंगे इसमें भारत है ये प्यारा, और इसमें आप लोग देखेंगे बिहार आपको यहाँ देखने को मिलेगा। वैसे आपको बता दूं, आज़ादी के पहले भी बिहार रहा है। इसकी स्थापना की बात करें तो 22 मार्च 1912 के आसपास इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन राज्य का दर्जा 26 जनवरी 1950 को मिलता है बिहार को, और इसकी राजधानी पटना देखने को मिलेगी। और इससे लगे राज्यों की बात करें तो लखनऊ हो गया, झारखंड, पश्चिम बंगाल, और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। ठीक है, ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है आपकी परीक्षाओं में भी इस तरह से। और आपको बता दूं कि यहाँ विधान परिषद और विधानसभा दोनों हैं, तो विधान परिषद में आपको 75 सीटें देखने को मिलेगी, विधानसभा में आपको 243 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा की बात करें करूं तो 16 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में 40 सीटें देखने को मिलेगी। ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है। और हर राज्य के बारे में आप लोग इतनी जानकारी याद रखा करिएगा, और आप जिस राज्य से आ रहे हैं उसके बारे में ज़रूर थोड़ा बहुत जानकारी याद रखना। देख सकते हैं आप लोग, ये है ये है इनकी फोटो रामविलास पासवान की। तो इनके आप जानते हैं कि इनका नाम रामविलास पासवान और इन्हें मौसम वैज्ञानिक कहा जाता है, या उपनाम इसका क्या था, मौसम विज्ञान, मौसम वैज्ञानिक। मौसम वैज्ञानिक क्यों कहा जाता है, इसकी कहानी आप लोगों को शुरू में बता चुका हूं कि जितनी भी इन्होंने राजनीतिक यात्रा अपनी की है उसमें हर बार हर सरकारों में आप देख सकते हैं कि ये मंत्री जरूर रहे हैं। तो आप ये पहले भांप लेते हैं कि किसकी सरकार आ रही है, उसी में शामिल हो जाइए और मंत्री का पद ले लीजिएगा। ठीक है, और इनकी जन्मतिथि की बात करें तो आप देखेंगे 5 जुलाई 1946 को इनका जन्म होता है, यानी कि आज़ादी के एक साल पहले 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी मिलती है। ठीक है, इनका जन्म स्थान है खगड़िया, बिहार, बिहार से संबंध रखते हैं। इनके पिता स्वर्गीय श्री जामुन प्रसाद पासवान और माता श्रीमती सिया देवी थी। इन्होंने दो शादी की हुई है। कुछ समय तक आप देखेंगे कि इन्होंने छुपा के रखा हुआ था। जब इनके लोकसभा चुनाव को एक तरह से उस पर प्रश्न चिन्ह उठाए गए, उसे चुनौती दी गई, तब इन्होंने स्वीकारा कि इन्होंने एक शादी पहले की थी। किनसे? राजकुमारी देवी से। इनकी दो बेटियां थीं। ठीक है, फिर उन्होंने इन्होंने इन्हें तलाक दे दिया था। दूसरी शादी की थी इन्होंने reena paswan से, जिनके बेटे chirag paswan हैं। समझ रहे हैं? तो reena paswan के बेटे chirag paswan हैं, ये भी आप लोग याद रखिए। आपने देखा होगा हमारे प्रधानमंत्री ने भी 2014 में ही स्वीकारा था कि उन्होंने भी शादी की हुई है। उससे पहले लोग सोचते थे कि उनकी शादी ही नहीं हुई है। तो ये आप देख सकते हैं कि क्या है।
chirag paswan के बारे में बात कर चुका हूं, इनकी तीन पुत्रियां भी हैं। और इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो ये पढ़े लिखे थे। और आप समझिए आज़ादी के समय जो भी नेता उभरे उसके बाद, आज़ादी के शुरू शुरू की बात कर रहा हूँ, उसमें काफ़ी पढ़े लिखे नेता आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं उस समय के नेताओं में अजीत सिंह हो, लालू प्रसाद हो या नीतीश कुमार हो, या फिर आप लोग इन्हें देख लीजिए पासवान को, ये काफ़ी पढ़े लिखे थे। तो इन्होंने बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी से एमए की और पटना, टना नहीं, पटना यूनिवर्सिटी से इन्होंने एलएलबी की थी, ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं कि upsc जो आपका सिविल सर्विस का एग्जाम होता है, इन्होंने क्लियर किया था और डीएसपी बने थे, पद मिला था। तो आप कह सकते हैं कि एक डीएसपी से बनने से एक नेता मौसम वैज्ञानिक बन रहने की क्या कहानी होगी। इनके राजनीतिक दल की बात करें तो लोक जनशक्ति पार्टी इनकी पार्टी है, राजनीतिक दल है, ठीक है। और राजनीतिक घटनाक्रम की बात करें आपको तो शुरू में बता देता हूं कि कहां कहां मंत्री, कौन कौन से मंत्रालय इन्होंने संभाले। भारत के रेल मंत्री भी रहे हैं। आपको बता दूं कि केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री, केंद्रीय खनिज मंत्री भी रहे हैं, उपभोक्ता मामला मामलों के मंत्री भी रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कितने मंत्रालय इन्होंने संभाले हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो इनकी राजनीतिक यात्रा की या राजनीतिक सफर शुरू होता है उन्नीस सौ उनहत्तर से। पहली बार आप देखेंगे पासवान बिहार से संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के उम्मीदवार बनते हैं और यहाँ से चुनाव जीतते हैं, ठीक है। पर आप देखेंगे 1977 में, क्योंकि आप जानते हैं कि 1975 से 77 तक हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगा हुआ था। ये इंदिरा गांधी की बात कर रहा हूं समय की। उसके बाद आप देखते हैं कि जो लोकसभा के आम चुनाव होते हैं भारत में, उसमें कांग्रेस हार जाती है, समझ रहे हैं, जनता पार्टी की सरकार बनती है। तो उसमें आप देखेंगे 1977 में ये छठी लोकसभा में का चुनाव लड़ते हैं पासवान, और इसमें जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप से ये निर्वाचित होते हैं। और आपको बात बता दूं कि जो विधानसभा का चुनाव होता है ये आपका डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है। अगर आप लोग वोटर आईडी में आपका नाम जुड़ गया होगा तो आप लोग विधायक को चुनते होंगे। लोकसभा सदस्य का जो चुनाव होता है वो भी जनता के डायरेक्ट, जनता ही डायरेक्ट चुनती है। आप लोगों ने अक्सर देखा भी होगा कि लोकसभा का वोट डालने जाते हैं और विधानसभा का, लेकिन राज्यसभा का चुनाव आपकी जनता के द्वारा नहीं होता है। जनता जिन एमएलए को चुनती है, विधायक को चुनती है, वही विधायक आपके राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं, ठीक है।
फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ बयासी में जो लोकसभा चुनाव होते हैं, इसमें पासवान दूसरी बार लोकसभा सदस्य बनते हैं, ठीक है। और उन्नीस सौ तिरासी में आप देखेंगे कि इन्होंने दलितों के उत्थान के लिए दलित सेना का गठन भी किया हुआ था, जो बिहार में काफी सक्रिय है, समझ रहे हैं। और आपको बता दूं ये दलित नेता माने जाते हैं, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। पर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में जो नवी लोकसभा का चुनाव होता है, इसमें वो तीसरी बार लोकसभा के चुनाव सदस्य बनते हैं, ठीक है। फिर उन्नीस सौ छियानवे में जो चुनाव होता है दसवीं लोकसभा का, उसमें भी लोकसभा सदस्य बनते हैं। तो आप समझ सकते हैं किस तरह से इनका राजनीतिक सफर चल रहा है और सफलता मिलती जा रही है। उसके बाद आप देखेंगे सन दो हज़ार में इन्होंने अपनी जनता दल यूनाइटेड से अलग होकर अपनी लोक जनशक्ति पार्टी का गठन किया, जिस पर आप देख रहे हैं कि पेंच फंसा हुआ है, जिसको लेकर अभी बिहार में लड़ाई चल रही है, ठीक है। फिर आप देखेंगे बारहवीं हो, तेरहवीं हो या फिर चौदहवीं लोकसभा हो, इसमें भी ये लोकसभा सदस्य बनते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे दो हज़ार दस में बिहार राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होते हैं और इन्हें एक कार्मिक पेंशन मामले और ग्रामीण विकास समिति के सदस्य के रूप में बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ ये राज्यसभा सदस्य बनते हैं। फिर आप दो हज़ार तेरह में देखेंगे राज्यसभा की नियम समिति होती है ना, उसके सदस्य बनते हैं। फिर उसके बाद आप लोगों ने देखा होगा कि दो हज़ार चौदह में एनडीए, जिसमें आप देखते हैं कि बीजेपी मेन पार्टी है, उसकी काफ़ी लहर चल रही थी। और प्रधानमंत्री आप देख सकते हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री के बन, मोदी के बनने की पूरी संभावना थी। तो इसमें आप लोग देखेंगे कि पासवान एनडीए में शामिल हो जाते हैं और दो हज़ार चौदह में जो सोलहवीं लोकसभा का चुनाव होता है, इसमें फिर से लोकसभा सदस्य बनते हैं। आप समझ सकते हैं कितने बार लोकसभा सदस्य बने। और इन्हें आप देखेंगे नरेंद्र मोदी की कैबिनेट विस्तार में इन्हें मंत्री शामिल किया जाता है, कैबिनेट मंत्री बनते हैं नरेंद्र मोदी की जो कैबिनेट रहती है उसमें, ठीक है। फिर आप देखेंगे इन्हें उपभोक्ता मामले और खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय की जिम्मेदारी मिलती है। दो हज़ार पंद्रह में ही आप देखेंगे कि सामान्य प्रयोजन समिति के सदस्य भी बनते हैं। और दो हज़ार उन्नीस में आप देखेंगे इनका सेहत काफी एक तरह से स्वास्थ्य बिगड़ने लगा था। तो दो हज़ार उन्नीस में आप देखेंगे लोकसभा चुनाव से पहले रामविलास पासवान ने अपनी जो पार्टी थी उसका अध्यक्ष, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है, अपने बेटे chirag paswan को बना दिया जाता है, ठीक है। और सत्तरवीं लोकसभा में उन्होंने आप देखेंगे मोदी सरकार में एक बार फिर से उपभोक्ता मामलों के मंत्री बनते हैं। लेकिन आपको बता दूं यहाँ कि वो सत्रहवीं लोकसभा में लोकसभा सदस्य का चुनाव नहीं लड़ते हैं, वो राज्यसभा से जाते हैं, राज्यसभा से मंत्री बनते हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर आप लोकसभा सदस्य हैं या आप राज्यसभा सदस्य हैं तो आप लोग प्रधान बन, प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं और मंत्री भी बन सकते हैं। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, अगर आप लोकसभा राज्यसभा दोनों के सदस्य नहीं हैं तब भी आप लोग प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं, मंत्री भी बन सकते हैं, लेकिन छह महीने तक आप लोगों को रह सकते हैं इस पद पर। छह महीने के अंदर आपको इन दोनों में से यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में से सदस्य बनना होगा। ठीक है, आपने देखा होगा कि मनमोहन के बारे में आप मनमोहन डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री रहे हैं, नरेंद्र मोदी के पहले वही थे, थे तो वो राज्यसभा से सदस्य बनते थे। और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देख लीजिए आप लोग, ये आप देखते हैं कि ये बनारसी से लोकसभा सदस्य के रूप में प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि इन्होंने छह प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया, यानी कि अपने जीवन में आप समझ सकते हैं कि छह प्रधानमंत्री बदले लेकिन फिर भी छह प्रधानमंत्रियों के साथ ही रहे। तो आप समझ सकते हैं रामविलास पासवान अपने राजनीतिक जीवन में हर लगभग, इनके राजनीतिक जीवन की बात कर रहा हूं, हर सरकार में मंत्रिमंडल में रहे और आप देख सकते हैं कि छह प्रधानमंत्रियों के साथ इन्होंने काम किया और चुनावी मिजाज भांपने में भांपने में माहिर माना जाता था, इसे ही लिए इन्हें मौसम वैज्ञानिक कहा गया। आप लोग मौसम वैज्ञानिक का अर्थ दूसरा मत निकालिए कि मौसम के बारे में बताने वाला, नहीं, ये मौसम बताने वाला नहीं, मौसम राजनीति का मौसम बताने वाला कि राजनीतिक माहौल किस तरफ बदल रहा है, किस तरफ जा रहा है। ठीक है, तो ये रहा है इनका एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी रहा है कुछ समय पहले तक। रामविलास पासवान 1977 में जब इंदिरा गांधी आप देखते हैं कि चुनाव हार जाती हैं, इनकी पार्टी हार जाती है, राष्ट्रीय आपातकाल की बात कर रहा हूं, किस तरह से अत्याचार किया जाता है राजनीतिक, आप देख सकते हैं 1975 से 77 के बीच बड़े-बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया जाता है। तो उस समय जनता पार्टी के टिकट पर हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं और सबसे अधिक 4 लाख से अधिक वोटों से जीत दर्ज भी करते हैं और अपना रिकॉर्ड बनाते हैं। तो ये है इनका राजनीतिक सफर। और जैसा कि आप जानते हैं कि 8 अक्टूबर 2020 को नई दिल्ली में इनकी डेथ हो जाती है, यानी कि अंतिम सफर पूरा हो जाता है। तो यही कहानी है रामविलास पासवान के बारे में। आने वाले समय में हम बात कर लेंगे, आज ही कल जब भी टाइम मिलता है, chirag paswan के बारे में, क्योंकि ये भी बिहार में काफ़ी युवा चेहरा और राजनीति में काफ़ी उठापटक की बात होती रहती है, तो इनका नाम भी जुड़ता रहता है। ठीक है, तो चलिए देखते रहिए आप लोग।